नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही बेहतरीन नोट्स को दिखाने वाले हैं। पहले हम आपको ऐसे दिखा दें कि क्या है, कितना है। अब मैं आपको इसके बारे में अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए, जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो मेरा मेन पर्पस ये होता है कि हम जो चीज़ आपको दिखा रहे हैं पहले हम इसके बारे में आपको समझा दें, आप इसे अच्छे से समझ लें, ये क्या है, क्यों पढ़ना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या ये एकमात्र मटेरियल है, क्या इसी से सारा काम हो जाएगा। हम इन सभी चीज़ों पे बात करते हैं और इनके साथ-साथ कहीं पर कुछ अटैच करके पढ़ना हो तो हम उन पे भी बात करते हैं। हम सभी चीज़ों की बात करते हैं ताकि आप हर तरह से इस चीज़ को समझकर आप अपना मटेरियल को लें और उसी हिसाब से आप पढ़ें। अ, शुरुआत करता हूं मैं आपको, अ, मैं सभी बुकलेट्स को कोशिश करूंगा कि दिखा दूं। वैसे वीडियो लंबा ना हो इस चीज़ का भी ध्यान में रखना होता है हमें। तो दोस्तों, जैसे कि हम बात कर रहे हैं, आज हम आपको वाजीराम के नोट्स को दिखा रहे हैं। Vajiram And ravi के जो नोट्स होते हैं वो जीएस के पर्पज से देखा जाए, यूपीएससी या पीसीएस यानी सिविल सर्विस के पर्पज से देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन होता है। जहाँ तक सिलेक्शन की बात करें, आप हमेशा सुन देखते होंगे और ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा प्रचार कराते हैं। आप इनका प्रचार मिनिमम देखेंगे, कम से कम प्रचार देखेंगे। जो आप सुनेंगे वो लड़कों के मुंह से, यानी कि स्टूडेंट खुद इनके बारे में बताते हैं। इनके प्रचार बहुत ही कम आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इनके जो मटेरियल हैं वो बहुत ही बेहतर होते हैं। सिलेक्शन भी इनके यहाँ से अच्छा खासा होता है। तो ये मटेरियल आपके जीएस के लिए पूरी तरह से कवर करने की क्षमता रखते हैं। कुछ जगहों पे कुछ कमियां हैं, उन पे भी हम बात करेंगे। शुरुआत करते हैं आपको दोस्तों, हम, अ, जीएस पेपर वन से स्टार्ट करते हैं और आपको वहां से दिखाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं ये एंशिएंट हिस्ट्री और ये है मेडाइवल हिस्ट्री। तो एंशिएंट और मेडाइवल के लिए ये दो बुकलेट आती हैं, पर ध्यान रखिएगा मेंस के पर्पज़ से ये दोनों बुकलेट पूरी तरह से सफिशिएंट नहीं है। आपको इनमें आर एस शर्मा और सतीश चंद्रा की जो एंशिएंट और मेडाइवल की बुकलेट आती है वो लेके पढ़ना होगा। आप इसके साथ वो अटैच करके पढ़ लीजिएगा, तो यहाँ पर आपका आर एंशिएंट और मेडाइवल पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। समझ रहे हैं, ये भी है, काम हो जाएगा, पर अपने को और अच्छे ढंग से पढ़ना होगा, इसलिए उस वो चीज़ को ऐड करके पढ़ लेना चाहिए। अब हम बात करें दूसरा मॉडर्न हिस्ट्री। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए ये बुकलेट काफ़ी है, आपका काम हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए बहुत ही अच्छी बुकलेट है और इसमें सभी चीज़ें दी गई हैं। मैं थोड़ा सा इंडेक्स दिखा देता हूँ आपको, आप इसे देख लीजिए। वर्ल्ड हिस्ट्री को लेकर कई बार लड़के कंफ्यूज होते हैं, तो नहीं, सही है, आप इसे पढ़ सकते हैं, आपका इसमें काम हो जाएगा। और प्रिंट की क्वालिटी मैं आपको दिखा देता हूँ, इसकी तो आप चिंता करिए ही नहीं, ये तो आप हमेशा आपको सही मिलेगी। ये एक ऑथेंटिक जगह है, रेट में अंतर हो सकता है, ये संभव है, पर वो सब काम मैं नहीं करता कभी भी। जो चीज़ें जेन्युइन है, जैसी है, मैं वैसी आपको बताऊंगा और दूंगा। आर्ट एंड कल्चर के लिए ये सही है, आपका काम हो जाएगा। प्री और मेंस दोनों के लिए बहुत बेहतरीन है ये।
और आगे बढ़ते हैं, पोस्ट इंडिपेंडेंस काम हो जाएगा, ये भी ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्सेप्ट ऑफ ज्योग्राफी और ये है इंडियन ज्योग्राफी। ज्योग्राफी के लिए मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, अगर संभव हो तो छः से बारह की एनसीईआरटी की ज्योग्राफी भी आप लेके पढ़ लीजिएगा, आपके लिए सही रहेगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, पेपर टू की तरफ चलते हैं। आपको सोसाइटी मैंने नहीं दिखाया, इसके पीछे का मूल कारण ये है कि सोसाइटी के लिए वाजीराम कोई स्पेशल नोट्स नहीं देता। सोसाइटी के लिए आप एक काम कर लीजिएगा, अगर संभव हो तो आप विजन आईएएस का नोट्स आता है सोसाइटी के लिए, आप वो लेके पढ़ लीजिएगा, आपके लिए सही रहेगा इंडियन सोसाइटी के लिए। अगर आपके पास कोई बुक है तो वो भी काफ़ी है, आप पढ़िएगा। लेकिन हाँ, ध्यान रखिएगा, सोसाइटी और सोशल इशू ये दो ऐसे टॉपिक हैं कि इनमें आपको नोट्स के साथ साथ या बुक के साथ साथ जो भी आप पढ़ते हो उनके साथ साथ दैनिक अखबार यानी रोज का अखबार ज़रूरी होता है। आगे बढ़ते हैं, आईआर के लिए ये बुकलेट काफ़ी है। हालांकि करंट अफेयर्स बहुत इससे आते हैं, करंट अफेयर्स से अफेक्टेड होता है, डायनेमिक विषय है, इसलिए इसके लिए भी मैगजीन वगैरह आप ज़रूर ऐड करके पढ़िए। और जो फॉरेन मिनिस्ट्री की वेबसाइट होती है एक्सटर्नल अफेयर्स की, वहाँ पे आईआर से रिलेटेड कई तरह के कंटेंट आते हैं, आप उन्हें भी पढ़ा कीजिए, बहुत काम की चीज़ है। पॉलिटी के लिए ये बुकलेट दोनों काफ़ी हैं, आप इन्हें लेके पढ़ सकते हैं, इससे आपकी पॉलिटी कवर हो जाएगी। पॉलिटी के लिए सही है, आप इसे लेके पढ़ें। पॉलिटी के साथ साथ एक बात ध्यान में रखिएगा, कई बार लड़के सोचते हैं कि लक्ष्मीकांत मेरे पास है तो मुझे ये पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, कई बार सोचते हैं वो नहीं पड़ेगी, पर ध्यान में रखिएगा लक्ष्मीकांत की जो पॉलिटी है वो प्री के लिए सही है, प्री की चीज़ें कवर हो जाती हैं, मेंस की भी कुछ चीज़ें कवर होती हैं, पर वो मेंस के लिए पूरी तरह सफिशियंट नहीं है। मेंस के लिए आपको एक अच्छे कोचिंग का नोट्स लेकर पढ़ना होगा। इंग्लिश से है तो आप वाजीराम का नोट्स लेकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। इंटरनल सिक्योरिटी के लिए ये बुकलेट सही है, आपका काम हो जाएगा, ठीक है ना। साइंस एंड टेक के लिए मोर देन एनफ है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इन्वायरमेंट के लिए ये बुकलेट पढ़ें, साथ ही साथ करंट अफेयर्स आप समझ सकते हैं, करंट अफेयर्स बहुत अनिवार्य होता है इसके लिए, समझ रहे हैं ना मेरी बात को, वो आप लेके पढ़ें। और क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी के last four chapter, only four chapter अगर पढ़ना हो तो उसे भी ले लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास पहले से ही कोई बुक है इसके लिए तो फिर आप ना लें, अगर कुछ नहीं है तो आप इसे लेके पढ़ें। तो अगर जैसे कोई बुक मतलब जैसे शंकर एस की इन्वायरमेंट हो गई, पी एम एफ I S की इन्वायरमेंट हो गई, अगर उनकी इन्वायरमेंट है तो इसकी ज़रूरत नहीं है, समझ रहे हैं ना। मैं इसलिए बार बार इस चीज़ों को बोल रहा हूँ ताकि मटेरियल आपके पास अधिक ना हो, ज़्यादा इकट्ठा ना हो, है ना। आगे बढ़ते हैं, यह है इंडियन इकोनॉमी। इंडियन इकोनॉमी के लिए ये चीज़ें सही हैं, काम हो जाएगा आपका, ठीक है, इसे आप पढ़ सकते हैं। संभव हो सके तो नाइन टू ट्वेल्व की इकोनॉमी भी आप लेके पढ़ लीजिएगा, ठीक रहेगा आपके लिए, है ना। पेपर फोर्थ के लिए एथिक्स का जो बुकलेट है अभी प्रिंट नहीं है तो मैं इसको नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो पेपर फोर्थ के लिए एथिक्स में दो चीज़ें आती हैं, एथिक्स और केस स्टडी, तो दोनों ऐड करके पढ़ने हैं आपको, दोनों ही चीज़ें ज़रूरी होती हैं। एक में आपके एथिक्स के कंटेंट कवर होते हैं, दूसरे में प्रैक्टिकल चीज़ें यानी कि केस स्टडी जो चीज़ें हैं वो कवर होती हैं। एक बात ध्यान में रखिएगा, एथिक्स और एसे ऐसा टॉपिक होता है जहाँ से अंक बहुत अच्छे उठते हैं। ऑप्शनल के बाद ये दो टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। अगर इन तीन चीज़ों में आप अच्छा स्कोर कर लेते हैं, यानी ऐसे एथिक्स और ऑप्शनल, तो विश्वास मानिए सिलेक्शन आपका होना तय होता है। अगर आप इनमें अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो सिलेक्शन का मेन आधार ये बनते हैं, यहाँ से अंक अच्छा उठता है, इसलिए इसकी तैयारी भी बेहतर होनी चाहिए। तो हम बात कर रहे थे एथिक्स का। एथिक्स के लिए नोट्स आप ये लेके पढ़ें और संभव हो सके तो सेकेंड ईआरसी की चौथी रिपोर्ट आप जरूर लेके पढ़ें। विजन आई केस स्टडी भी इसके <coughs> इसके साथ ले लीजिएगा, वाजीराम का है पर विजन आई का भी इसके साथ आप ऐड करके पढ़ लीजिएगा, सही रहेगा। और कोई बुक पढ़नी हो तो लेक्सिकॉन की बुक, लेक्सिकॉन की एथिक्स की बुक इंग्लिश में बहुत ही अच्छी होती है। तो अगर आपके पास वो है तो आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके पास वो नहीं है तो आप इसे लेके पढ़िए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और दोनों अटैच करके भी पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो आपके लिए काम की चीज़ है, उससे अंक अच्छे आते हैं एथिक्स से, समझ रहे हैं ना। और ये रहे आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। कई बार लड़के सोचते हैं कि हमारा साइंस बैकग्राउंड है तो इनको इनकी ज़रूरत नहीं है। आप ऐसा ना सोचें, क्योंकि इसमें जो चीज़ें दी गई हैं ना, टू द पॉइंट दी गई हैं, सटीक दी गई हैं, जितने की ज़रूरत है बस उतना ही है, पतली पतली बुकलेट है, आपका काम बहुत अच्छे से होगा। तो दोस्तों ये मैंने अभी आपको पूरी की पूरी वाजीराम के नोट्स को दिखाया, vajiram And ravi के G S one, G S two, G S three, G S four सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई। पूरा कंप्लीट मटेरियल इसे मिल जाता है। ऐसे इसमें नहीं मिलता है। ऐसे के लिए आप इंग्लिश मीडियम से अगर आप हैं तो दिशा का लेके पढ़ लीजिएगा, सही रहेगा, या अरिहंत का भी लेके पढ़ सकते हैं। और अगर आपके पास अनुदित दृष्टि स्तर के नोट्स हैं तो आप उनको भी लेके पढ़ सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी एक लेके पढ़िए, काम हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये मटेरियल मंगाना है तो दिए गए नंबर पे कॉल मैसेज कर लीजिएगा। मेरा नाम राजेश वर्मा है और ये Rajesh Book Store है। मैं जो भी मटेरियल आपको बताया हूँ ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, जिस आधार पर मैंने आपको बताया कि आप इसके साथ ये ऐड करके पढ़ें या वो ऐड करके पढ़ें, वो चीज़ें आपके काम में आएंगी, समझ रहे हैं ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।